नमस्कार, प्रणाम, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Bihar ujala में और आप सभी के साथ मैं हूं ब्रजेश कुमार मिश्रा। अभी एक और ज़िले का नोटिफिकेशन मेरे पास आ गया है और इस कौन सा ज़िला है आप सभी को हम बताने वाले हैं। यहाँ पर भी गाड़ियों का नीलामी शुरू हो चुका है। आप चाहें तो यहाँ पे आवेदन आप आज से कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे बड़ी जो खासियत है कि यहाँ पे बड़ी गाड़ियों का नीलामी हो रहा है, जैसे फोर व्हीलर जो भी गाड़ियाँ हैं उनका यहाँ पे सबसे ज़्यादा नीलामी हो रहा है। और वो कौन सा ज़िला है तो आप सभी को बता दें कि ये किशनगंज में एक बार फिर गाड़ियों का नीलामी स्टार्ट कर दिया गया है। हालांकि इसके पिछले महीने में किशनगंज में गाड़ियों का नीलामी किया गया, कटिहार दोनों साथ ही में नीलामी हुआ था, किशनगंज और कटिहार में। लेकिन उसके बाद अभी फिर मार्च महीने में किशनगंज में फिर गाड़ियों का नीलामी स्टार्ट कर दिया गया है और फोर व्हीलर यहाँ पे गाड़ियाँ सबसे ज़्यादा मिलने वाली हैं। प्रोसेस की बात करें तो यहाँ भी आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप जिस ज़िला के निवासी हैं वहाँ से आप पुलिस अधीक्षक के द्वारा बनवा लें, साथ में Aadhaar card, passport size photo और 10% यहाँ भी अग्रिम राशि लग रही है। तो इसके साथ आप बैंक का डीडी या चेकबुक जो भी हो आपके पास उसको इस फॉर्म के साथ जमा कर सकते हैं। यहाँ पे फोर व्हीलर जो भी गाड़ियाँ हैं, अगर आप स्कॉर्पियो लेना चाहते हैं तो यहाँ पे साठ हज़ार रुपये से स्टार्टिंग है स्कॉर्पियो की, जो धीरे धीरे रेट इसका बढ़ा है। जैसे जैसे रेट गाड़ियां हैं, मॉडल है, उसके हिसाब से इसमें रेट रखा गया है। एक लाख से ऊपर भी है, एक लाख के नीचे भी है। ट्रक लेना चाहते हैं तो वो भी है, पिकअप है, मैजिक है, सेंट्रो कार है। एक बार डिस्क्रिप्शन में इस लिंक रहेगा किशनगंज का जो पीडीएफ है, आप लोग चाहेंगे तो वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे या टेलीग्राम में हमारे लिंक रहेगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो किशनगंज में एक बार फिर भारी मात्रा में गाड़ियों का नीलामी प्रारंभ हो गया है। आप लोग अगर यहाँ से गाड़ी लेना चाहते हैं तो आज से ही आवेदन कर सकते हैं। बाकी आप दूसरे राज्य के भी हैं तो वहाँ से भी आप आकर किशनगंज में गाड़ियों का नीलामी में भाग ले सकते हैं। साथ ही बात करें यहाँ पे मोटरसाइकिल थोड़ा कम है, हालांकि यहाँ पे मात्र चौरासी गाड़ियों का नीलामी हो रहा है, ज़्यादा गाड़ियों का नीलामी नहीं हो रहा है, चौरासी गाड़ियों का ही नीलामी हो रहा है। लेकिन चौरासी गाड़ियों में सबसे ज़्यादा फोर व्हीलर गाड़ियां हैं। डेट आपको बता दें तो 14 मार्च को गाड़ियों का नीलामी होने वाला है किशनगंज में और इसका जो फॉर्म भरने का जो अंतिम डेट है, है वो 10 मार्च है। अगर 10 मार्च तक आप फॉर्म को जमा कर देते हैं तब आप इस नीलामी में भाग ले पाएंगे। कि गाड़ियों को एक बार आप लोग बिना देखे किसी भी गाड़ी पे फॉर्म नहीं भरिएगा। एक बार वहाँ पे विजिट कीजिए किशनगंज में और वहाँ पे गाड़ियों को देखिए, गाड़ी आप लोगों को अच्छा लगे तभी आप उन गाड़ियों पे आप लोग फॉर्म को भरिएगा। बाकी अन्य ज़िला का भी वीडियो हमने डाल रखा है। आप लोग चाहें तो जिस ज़िला में आपको ज़्यादा सुविधा लगे या बेहतर गाड़ी लगे वहाँ से आप लोग गाड़ियों पे फॉर्म को भर सकते हैं। यह जानकारी आपको कैसी लगी या वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। कोई राय है, कोई सुझाव है तब भी आप हमें कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए जानकारी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप लोग रखें अपना ख्याल। नमस्कार।